और साथ ही साथ एक चीज जो छूटती है वो होती है रिटायरमेंट प्लानिंग। अब ये रिटायरमेंट प्लानिंग क्यों हम अवॉइड करते हैं? क्योंकि हम सोचते हैं कि ये तो कुछ समय बाद आने वाला है और उसके कारण जो है हम हमारे अंदर जो है एक अवॉइडेंस का नेचर आ जाता है। आज इन्हीं सब बातों को लेकर के ये कितना इंपॉर्टेंट है, क्यों ज़रूरी है और कैसे हम कर सकते हैं, इन सारी बातों पर विस्तार से चर्चा करने के लिए सिंह राजपूत जी, जो कि व्यवसाय से सीए हैं।
नमस्ते।
मुकेश जी, आपको जैसे कि पता है कि रिटायरमेंट अधिकतर लोग जो है इसको अवॉइड कर देते हैं और ये अवॉइड करने के साथ साथ उनको लगता है कि यार आने वाले समय में हम इसके बारे में सोचेंगे, फिर जब आ, समस्या आएगी तब जो हम इसके बारे में डिस्कस भी करेंगे या इसकी प्लानिंग करेंगे।
हम्म। जी।
तो क्या ये कहाँ तक ठीक है? आप दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
सबसे पहले तो मैं आपको और दर्शकों को दूसरे सभी को बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद देना चाहता हूँ। सच में आज का जो विषय है बहुत ही यूनिक विषय और बहुत ही अलग विषय है। एक सच वो है रिटायरमेंट, जिसको कि टाला नहीं जा सकता है।
जी मैम देखिए।
और जैसा कि हम जानते हैं, यदि जिस समय हम जो हमारी एजुकेशन होती है, हम पूरी स्कूल की शिक्षा करते हैं बारह साल की, और उसके बाद तीन साल की हम ग्रेजुएशन करते हैं, और उसका दो साल हम पोस्ट ग्रेजुएट करने के बाद, यानी सत्रह साल की एजुकेशन लेने के बाद जब हमारी नौकरी लगती है, हमारी जॉब लगती है, और जब हमको पहली सैलरी मिलती है, तो यकीन मानना जब सैलरी हमारे हाथ में आती है तो हमें ये नहीं पता होता कि इसका मैनेजमेंट कैसे करना है, इसकी बचत कैसे करना है।
जी जी जी।
क्योंकि हमारी बारह साल की स्कूल की शिक्षा और तीन साल का हमारा कॉलेज वाला और दो साल का जो पोस्ट ग्रेजुएट है, इन सत्रह सालों में हमको कहीं भी ये नहीं बताया गया किस तरह हम अपना रिटायरमेंट का प्लान करें, किस प्रकार हम अपना फाइनेंस का मैनेजमेंट करें।
जी। जी। जी जी।
तो आज आपका जो प्रश्न है बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, जब आपकी पहली सैलरी मिलती है वहीं से, यानी लगभग आपकी 20 से और 30 वर्ष की आयु के बीच की हम बात करने जा रहे हैं, जब आप 20 साल के, आजकल तो आप जानते ही 20 साल की उम्र में ही लोगों को जॉब मिल जाती है, तो 20 साल और 30 साल के बीच जो हम एक स्लैब पकड़ के लेकर चलते हैं, तो इस स्लैब में आप ज़्यादा ऊर्जावान होते हैं, आपके आंखों में ढेर सारे सपने होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं।
जी मुकेश जी हम
लेकिन लेकिन क्या होता है, रिटायरमेंट को लेकर आप बिल्कुल भी गंभीर नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप अपनी इनकम का टोटल बजट बनाकर केवल 20% अगर आप निवेश कर पाए, तो यकीन मानिए आपकी जो रिटायरमेंट के समय जो आपकी अर्निंग आएगी उसका 80% आपको यहीं से मिलेगा।
जी जी जी
तो मेरा कहने का मतलब ये है कि स्टूडेंट को जब अपना पहला जॉब मिलता है, वहीं से वो अपनी रिटायरमेंट के बारे में प्लानिंग करना शुरू कर दे।
मुकेश जी मुकेश जी, चर्चा को हम जारी रखेंगे।
जी।
हम हमारे बीच में जो है एक नंद स्वरूप मिश्रा जी जो है दर्शक जुड़ चुके हैं, तो नंद स्वरूप जी आप अपना प्रश्न पूछिए।
जी। जी सर।
रिटायरमेंट होने के बाद क्योंकि बुढ़ापा आ जाता है और निवेश के कौन से ऐसे मौके पे हमें इस क्षेत्र में निवेश करना चाहिए जिससे हमारा जो जीवन जो बचा हुआ है वो वो अच्छा यापन हो सके अच्छा कट सके।
जी। जी जी।
बहुत अच्छा प्रश्न है आपका सर, बल्कि आज कई सीनियर सिटीजन इन प्रश्नों को जवाब जानकर बहुत ही संतुष्ट होंगे।
जी। जी जी।
तो मैं सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा, यदि आप सीनियर सिटीजन हैं तो आपको लंबे निवेश में जाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली बात तो आपको हेल्थ की एक पॉलिसी होना आपके पास बहुत ही अनिवार्य है, क्योंकि आपका स्वास्थ्य कब खराब हो सकता है, कब इशू आ सकते हैं और उसके लिए ढेर सारा धन लगे।
हम्म।
इससे अच्छा है कि आप एक बढ़िया मेडिकल की एक हेल्थ पॉलिसी लीजिए, उसके बाद आप ऐसे निवेश में जाइए जैसे कि मैं सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ as post master senior citizen saving scheme, जिस पर कि बहुत अच्छा ब्याज मिलता है और साढ़े सात परसेंट, सात परसेंट के आसपास उसका ब्याज रेट भी है।
कई जी। हम्म। जी जी जी।
और साथ में इसमें जो रिटर्न्स है आपको हर तीन महीने में हर क्वार्टरली कंपाउंडिंग होता है। बस इसमें एक ही प्रॉब्लम है कि आपका पाँच साल का इसका लॉकिंग होता है और इसकी पंद्रह लाख रुपए से आप ज़्यादा इसमें निवेश नहीं कर सकते। तो मेरा मानना है यदि आप सीनियर सिटीजन हैं तो ज़रूरत है आपको ऐसी जगह में निवेश करने में जहाँ से आपको रिटर्न मिलना शुरू हो जाए, क्योंकि यदि आप लॉन्ग टर्म में आप जाएंगे तो आपको पता ही नहीं है कि आपको कब क्या प्रॉब्लम आए।
जी।
तो आपका जो फाइनेंशियल का जो कैश फ्लो है वो कैश फ्लो बना रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि आप ट्रेडिशनल अप्रोच में जाएं।
हम्म। वो बना रहे।
जैसे कि आरबीआई के भी एक बॉन्ड आते हैं, अगर आप आरबीआई के बॉन्ड में निवेश करेंगे तो उसमें भी सिक्स मंथ पर आपको कंपाउंडिंग करके ब्याज मिलता है।
निवेश करते हैं।
और चूंकि जैसा कि आप आरबीआई के बारे में जानते हैं कि वहाँ पर हमारा निवेश पूरी तरह सुरक्षित है, डूबने की कोई गारंटी मतलब ऐसा कुछ है नहीं है।
सुरक्षित है।
तो हमको चाहिए कि हम उन निवेश की तरफ ज़्यादा रुझान करें जहाँ पर कि हम सुरक्षित महसूस करते हैं।
सुरक्षित महसूस करें और बराबर इनकम आती रहे।
और मेरा जी यस यस और मेरा मानना है कि आप एक सही वित्तीय सलाहकार से इस बारे में चर्चा करके आप शॉर्ट टर्म के निवेश करने की कोशिश करें जहां से कि आपको ज़रूरत हो सके।
जी जी। ज़रूरत में।
जी।
कई बार क्या ऐसा भी होता है कि हम लोग जो है अपने खर्च को कम कर दें तो भी हमारी इनकम बढ़ जाती है।
हम्म।
तरह से जी।
मैं आपकी बात को रोकना चाहूँगा यहाँ पे। मैं, मेरे पास कोई भी सीनियर सिटीजन व्यक्ति आता है ना, तो मैं सबसे पहले यही उससे प्रश्न करता हूँ, क्या आपने कोई हेल्थ पॉलिसी ले रखी?
पॉलिसी ली है क्या?
नहीं लिए तो आप उसे लीजिए।
बिल्कुल ले।
वैसे भी आजकल के युवा बहुत जागरूक हो चुके हैं, वो तो अपनी जवानी में ही पॉलिसी ले चुके होते हैं।
हाँ। <laughs> विपिन जी सागर से हैं।
जी
नमस्कार विपिन जी, आपको हमारी आवाज़ आ रही है?
को भी मुकेश जी को भी नमस्ते।
नमस्ते।
नमस्कार जी।
जी सर मेरा सवाल ये था जो बता रहे थे अभी कि जिसकी भी जॉब लगती है तो उसे कम से कम बीस और तीस साल के बीच में अपने भविष्य के बारे में निवेश करना चालू कर देना चाहिए।
जी।
तो मैं ये जानना चाह रहा था कि सबसे अच्छा मतलब कौन सा वो रहेगा निवेश करने के लिए कि इंश्योरेंस वगैरह कराना चाहिए या फिर निवेश किस चीज़ में करना अच्छा रहेगा, ये जानना था मुझे।
जी, प्रश्न।
बहुत ही अच्छा प्रश्न है विपिन जी आपका सागर से। देखिए, जब आप युवा होते हैं तो आपके अंदर जोखिम लेने की क्षमता ज़्यादा होती है।
ज़्यादा होती है।
तो मेरा मानना है कि जब आप जोखिम लेने की आपके अंदर क्षमता होती है तो आप ELSS में अपना निवेश करिए, आप एसआईपी ले सकते हैं जहां पर बहुत अच्छा आपको निवेश मिलता है।
हाँ।
आज तक इतिहास गवाह है कि जितने भी अच्छे म्यूचुअल फंड्स हैं उन सभी ने कहीं ना कहीं बारह परसेंट से ज़्यादा अच्छा निवेश दिया है।
रिटर्न जी। जी जी जी।
तो आपके प्रश्न के अनुसार मैं ये कहना चाहूँगा कि आप E L S S equity linked जो स्कीम है उसमें आप लीजिए, क्योंकि आज से करीब पंद्रह पाँच छः साल पीछे मैं जाके देखता हूँ तो उन्होंने बारह से चौदह परसेंट के आसपास आराम से रिटर्न दिए हैं।
रिटर्न दिया हम्म। जी।
तो आप इन निवेश पर जाकर आप अपने रिटर्न को मल्टीपल कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, जब थर्टी ईयर से आप ऊपर जाएंगे तो आपके पास जवाबदारियां कई बढ़ जाएंगी। जैसे कि मान लीजिए आपकी शादी हो चुकी होगी, हो सकता है आपके बच्चे हो चुके होंगे, तो ऐसी दशा में आपको मकान बनाने का प्लान करना पड़ेगा।
जी।
तो कहीं ना कहीं फिर आपको मकान में निवेश करने की जरूरत पड़ेगी। तो वहाँ उस कंडीशन में जो आपका निवेश है वो बीस परसेंट से घट के करीब पंद्रह परसेंट पे आ जाएगा, क्योंकि उस उम्र पे थोड़ी जवाबदारियां बढ़ने लगती है।
हम्म।
तो जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे हमारे पास सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है, पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ती है, बच्चों की पढ़ाई, होम लोन की किस्तें, तो इन सबको ध्यान रखते हुए हमारा निवेश जो होता है वो थोड़ा कम होता चला जाता है। लेकिन अगर आप अच्छा निवेश करते चले जाएं, अपनी हर लाइफ में करीब पाँच परसेंट भी आप निवेश अगर कर पाए तो यकीन मानना जब आप साठ साल में पहुंचेंगे तो एक आपके पास बहुत सारा हैंडसम फंड होगा और आपके जो रिटायरमेंट का हैप्पी रिटायरमेंट बन जाएगा सर।
बस बहुत है।
जी
बिल्कुल सही कह रहे हैं। कई बार हमें दुख होता है कि हमारा रिटायरमेंट आ रहा है, अब हमें सैलरी नहीं मिलेगी, अब हमारे पास जॉब नहीं रहेगी। वो जो है एक सुहाने सफ़र में बन जाए, बदल जाएगा कि भाई वहाँ पर जो है हमारे पास फंड भी है, हम उसे उचित तरीके से या जो भी हमें सुटेबल लग रहा है हम वहाँ पर उसे खर्च भी कर सकते हैं और हमारे ऊपर जो है फाइनेंशियल पाबंदियाँ नहीं होती, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ के इस पड़ाव में।
जी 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 बिल्कुल नहीं होती।
अगर आपके पास फाइनेंशियल पाबंदियाँ नहीं है तो आप लाइफ को एंजॉय करते हैं। और आज की डेट में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम अपनी लाइफ को कितने अच्छे से एंजॉय कर पाते हैं।
जी
और ये केवल तभी संभव है जब दर्शकों आपने रिटायरमेंट प्लानिंग के साथ साथ निवेश कर रखा है।
बिल्कुल सही।
रिटायरमेंट प्लानिंग और निवेश में जैसा कि मुकेश जी बता रहे हैं, अब हम इनसे जानना चाहेंगे कि टैक्स बचत भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है जो कि उन वर्ग के लिए जो नौकरी पेशे से संबंधित है या नौकरी पेशे से नहीं भी संबंधित है, तो कई बार उनके आ, साल के अंत में आते आते एक टेंशन हो जाता है कि यार अब मैंने कमा तो लिया है लेकिन टैक्स कहाँ से भरूंगा। तो कुछ ऐसा आ, मंत्र बताएं आप जिससे निवेश भी हो, और बचत भी हो जाए, रिटायरमेंट प्लानिंग भी हो जाए और साथ ही साथ कर लाभ भी हमें मिल जाए।
बहुत बढ़िया प्रश्न किया दुबे जी आपने।
जी।
देखिए, चूंकि आज का हमारा प्रोग्राम युवाओं से लेकर रिटायरमेंट तक का है, तो हम युवाओं से शुरू करते हैं।
रिटायरमेंट तक का है।
मैं एक्चुअली जब भी मेरे पास कोई क्लाइंट आता है, फाइनेंस के बारे में पूछता है, तो मैं सबसे पहले उसकी एज को देख कर ये बताने का प्रयास करता हूँ कि मेरा नंबर वन सबसे अच्छा होता है मेरा NPS, क्योंकि जो NPS होता है वो लॉन्ग टर्म जरूर होता है, लेकिन उसके कई फायदे हैं।
जी जी। हम्म। जी जी। जी जी।
सबसे पहला फायदा तो ये है कि जब आप NPS में पैसा डालते हैं तो सेक्शन एट्टी सी के साथ एट्टी सी सी वन जो होता है आपको एक्स्ट्रा पचास हज़ार तक और मिलता है।
हम्म। जी।
तो और उसके बाद जब भी निवेश करते हैं तो आपको एग्जाम्प्ट होता है, यानी आपका निवेश भी एग्जाम्प्ट होता है।
जी जी। हाँ।
फिर इस निवेश पर जो रिटर्न आता है पर ईयर, वो रिटर्न भी आपको एग्जाम्प्ट रहता है।
हाँ हाँ। जी जी।
और रिटायरमेंट के जब समय जब आप पहुंचते हैं, जब आपको उसका सिक्सटी परसेंट आपको रिटर्न पैसा मिलता है तो वो भी पूरी तरह एग्जाम्प्ट होता है।
हाँ। हाँ।
NPS को लेकर लोगों की धारणाएं ऐसी है कि इसमें पैसा लंबे समय फंसता है, वापस नहीं मिलता, ऐसा कुछ भी नहीं है।
फंस जाता है।
अगर आप NPS आज लेते हैं और मान लीजिए चार कंडीशन में आप उसको विड्रॉवल कर सकते हैं करीब 25 परसेंट वाला।
जी। हाँ हाँ।
पहला होता है शिक्षा, दूसरा होता है एजुकेशन, तीसरा होता है मकान, और चौथा होता है कि आप कहीं बीमार हो जाते हैं, कुछ हो जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप NPS से 25 परसेंट का अपना विड्रॉवल कर सकते कर सकते हैं।
विड्रॉल कर सकते हैं।
NPS मेरी सबसे पहले पसंदीदा चीज़ है क्योंकि बहुत सुरक्षित निवेश है और सरकार के द्वारा उसको संचालित किया जाता है।
हाँ।
दूसरा, मैं हमेशा क्लाइंटों को सलाह देता हूँ, अपने दोस्तों को सलाह देता हूँ, आपके चैनल के माध्यम से मैं हमेशा दर्शकों को बोलता आया हूँ कि हमेशा ELSS में आप निवेश करें। आप एक एसआईपी ले लें पर मंथ, आप क्या करें, इकट्ठा निवेश ना करें। आप ये सोचते हैं कि एकदम से टैक्स बचाना है, मार्च में आए, दिसंबर में आए, कैलकुलेशन करना शुरू कर, ऐसा मत करिए।
जी जी जी। हाँ, शुरू साल से।
आप अपना जी आप अपने क्या करिए, साल भर की एक बजट बना लीजिए कि इस साल मेरे पास इतनी सैलरी आएगी, उस सैलरी में से कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जो कि ऑलरेडी टैक्स से डिडक्शन होते हैं।
जी। हम्म।
जैसे आपके अगर बच्चे हैं तो उनमें आप स्कूल की फीस देते हैं, वो आपको डिडक्शन मिलता है।
हम्म। फीस वगैरह। हम्म।
आप किराए के मकान में रहते हैं वो मिलता है। अगर मान लीजिए खुद का भी मकान है, लोन ले रखा है, तो उसमें जो ईएमआई चुकाते हैं वो भी आपको मिल जाता है।
हाँ। वो भी हाँ।
तो उन खर्चों को माइनस करने के बाद अगर आपको लगता है कि एटीसी में कोई जगह बच रही है तो आप क्या करिए, दूसरे L I C L I C के पॉलिसी में जाइए, अदरवाइज ELSS में जाइए।
हाँ, तो फिर
इसके अलावा और भी बहुत से प्लान हैं जिनमें आप जा सकते हैं। इसके लिए आपको आपका जो फाइनेंशियल प्लानर है उससे आप जरूर कंसल्ट करें।
उससे ज़रूर कंसल्ट करें जाती है तो जी जी।
जी देखिए क्या होता है, इसी बहाने छोटी छोटी सी बचत हो जाती है और ये बचत रिटायरमेंट के समय आपको बहुत काम आएगी जब आप परिवार के साथ घूमेंगे, एंजॉय करेंगे उस समय।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। बहुत है। <laughs> बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
जी कहीं ऐसा ना हो उस उम्र में भी आपको काम करना पड़ जाए।
NPS एग्जैक्टली।
यस,
यशवंत साहू जी, यशवंत साहू जी नमस्कार, सिवनी से हैं आप, कृपया अपना प्रश्न पूछिए।
जैसे हेल्थ इंश्योरेंस जो करवाना है
जी।
तो वो कहाँ है? मतलब बैंक पोस्ट ऑफिस से या फिर बैंक से हो जाता है?
हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसी, इनका पूछना है कि हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसी कहाँ से मिल सकती है? जी।
देखिए, बहुत आसान है, आजकल बहुत सी अच्छी कंपनियाँ हैं, चूँकि हम दूरदर्शन बैठे हैं, कंपनियों का नाम नहीं ले सकते हैं, लेकिन बहुत सी कंपनियाँ हैं, बैंक भी है, एसबीआई भी है, आईसीआई, कोई ढेर सारी बैंक हैं जो कि हेल्थ मेडिकल पॉलिसी प्रोवाइड करती है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आप कहीं भी किसी एजेंट से संपर्क कर लीजिए या ऑनलाइन में चले जाइए, ऑनलाइन में बहुत सारी पॉलिसी के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं।
जी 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 जी।
लेकिन आपका प्रश्न बहुत अच्छा है कि आज कम से कम आप दूरदर्शन के माध्यम से सुनकर आपने हेल्थ पॉलिसी का डिसाइड किया, इसके लिए हम आप इसके लिए हम आपके बहुत आभारी हैं।
डिसाइड किया, ये बहुत अच्छी बात है।
धन्यवाद, थैंक यू.
जी जी जी। एक प्रश्न जो है हमारे पास ऑनलाइन आया है जिसमें ये पूछा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ये अवेयरनेस नहीं है कि लोग इंश्योरेंस या हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसियाँ कहाँ से लें और कौन उन्हें सही तरीके से गाइड कर पाएगा।
जी।
तो इसके लिए अगर कुछ और साथ ही साथ जो है ये भी कि वो निवेशित भी होना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए आप क्या सलाह देंगे?
जी। देखिए, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं और सच में आप निवेश करना चाहते हैं तो आजकल हमारी सरकार ने वर्तमान में बहुत अच्छी योजनाएँ लॉन्च की हैं।
जी।
अगर आप अपने बैंक में जाएंगे जहां पर आपका केसीसी खाता है, आप वहां जाके बात करेंगे, अटल पेंशन योजना है, आप उसमें निवेश कर सकते हैं और अपने रिटायरमेंट को गोल को सेट कर सकते हैं।
जी जी जी। के लिए भी हाँ, बिल्कुल सही बात है।
करीब तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपये पर मंथ की पंद्रह सौ महीने किस्त आएगी और यकीन माने हैंडसम अमाउंट आपको रिटायरमेंट के समय मिलेगा।
आपको आपके रिटायरमेंट के टाइम पे मिल जाएगा, बिल्कुल सही है।
और वही बैंक आपको एक हेल्थ पॉलिसी भी प्रोवाइड कर देती है, क्योंकि आजकल क्या हो रहा है, बैंक और इंश्योरेंस दोनों साथ मिलकर काम कर रहे हैं।
हाँ, साथ मिलकर के काम कर रहे हैं।
और हमारी जो सरकार है वर्तमान की, वो भी कहीं ना कहीं ग्रामीण से जुड़ी हुई है, किसान से जुड़ी हुई है, तो उसने भी ढेर सारी योजनाएं निकाली। बस जरूरत है आपको बैंक तक पहुंचने की, तो आप अपने बैंक तक जाइए और वहां जाके देखिए, आपको ढेर सारी योजनाएं मिल जाएंगी।
जी।
फिर भी यदि आपको लगता है कि आपको कुछ पूछना है तो आप बेशक हमारा नंबर स्टूडियो ले सकते हैं और कभी भी हमको फ़ोन लगा सकते हैं।
हाँ। जी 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 जी।
कि ग्रामीण वाले जो किसान भाई हैं हमारे, चूँकि हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि हमारी साठ परसेंट जनसंख्या गांव में रहती है, फसल उगाती है, तो उनके लिए बहुत सारी योजनाएं सरकार ने भी लॉन्च की है।
गांव में रहती है। जी।
मुझे सबसे अच्छी योजना जो लगती है अटल पेंशन योजना लगती है।
जी।
अगर आप किसान हैं तो आज ही बैंक जाइए और उस पेंशन का आप हिस्सा बनिए, और साथ ही साथ उसमें कर में भी छूट मिलेगी यदि आप टैक्सेबल पैरे में आ रहे हैं।
हाँ, तो बिल्कुल इनकम को बिलोंग करते हैं, क्या बात है।
हालांकि किसान की जो आय है वो पूरी तरह कर मुक्त है, लेकिन फिर भी इनडायरेक्ट इनकम यदि आप कोई करते हैं, जैसे डेयरी का बिजनेस भी करते हैं,
हाँ। हाँ। हाँ, कोई और बिजनेस में लिप्त है आप तो बिल्कुल आपको करना चाहिए।
तो तो फिर आपकी कहीं ना कहीं टैक्सेबल इनकम होगी, तो आपको इससे फायदा दोनों तरफ मिलेगा।
एग्जैक्टली, दोनों से मिलेगा।
जी।
तो ये सारी चीज़ें जो है बड़े कम प्रीमियम पर आपको जी।
एक बात और मैं इस बात को कहना चाहता हूं कि बैंक में एक सुविधा और है, अगर हमारे किसान भाई बैंक में जाकर ये बोलेंगे कि मेरे ख्याल से 200 या ढाई, तीन सौ तीस रुपये लेकर एक टर्म इंश्योरेंस भी होता है, जिसमें कि आपको क-, एक, अ, करीब 2 लाख रुपए तक किसी दुर्घटना के कारण अगर नुकसान होता है तो आपको परिवार को 2 लाख तक बीमा सुरक्षा भी मिलती है।
जी। जी जी। जी। क्या कारण
ये भी सरकार ने बहुत अच्छी सुविधा हमारे ग्रामीण भाइयों के लिए कराई है।
तो बिल्कुल से प्रॉब्लम आती है कि कई बार जब व्यक्ति रिटायर होता है तो उसको पीएफ और ग्रेचुटी का अमाउंट लमसम मिलता है।
हम्म। हाँ ना।
क्योंकि नौकरी और पेशे में रहने के बाद व्यक्ति इकट्ठा पैसा संभालने का जो मानसिक क्षमता रहती है वो नहीं रहती और वो पैसे को कहीं ना कहीं अनावश्यक तरीके से खर्च हो जाता है और बाद में पता लगता है कि यार ग्रेचुटी अमाउंट, पीएफ अमाउंट मुझे मिला तो इतना था लेकिन मेरे हाथ में कुछ नहीं है।
जी, बहुत अच्छा आपने प्रश्न किया।
तो उनके लिए आप क्या सजेस्ट करेंगे?
मैं इसका प्रैक्टिकल उदाहरण देकर आपको बताऊंगा।
जी जी।
मेरे नाना जब रिटायर हुए थे और उस समय सीए की पढ़ाई कर रहा था, तो मेरे नाना मेरे पास आके बोलते कि मुझे 30 लाख रुपए पीएफ का पैसा मिला, ग्रेचुइटी से 20 लाख मिला, करीब 50 लाख के आसपास मिला है, और मैं चाहता हूँ कि ये पैसा मेरा सुरक्षित रहे और किसी को पता ना चले, तो मुझे ये बताओ कि मैं निवेश कहाँ करूँ।
जी। हम्म। जी जी
तो मैंने अपने नाना को सलाह दिया था कि इसका एक पोर्टफोलियो बनाते हैं। सबसे पहले पोर्टफोलियो मतलब एक हम कुछ जो फंड है वो ट्रेडिशनल में रखते हैं, जैसे एफडीआर ग्रुप में रखते हैं, क्योंकि कब आपको अचानक आवश्यकता पड़ जाए पैसों की ये नहीं कह सकते।
जी जी। हम्म। जी।
और मैंने कुछ फंड को ऐसी जगह पर लगाया जैसे गवर्नमेंट के जो बॉन्ड्स होते हैं, आरबीआई के बॉन्ड्स होते हैं, post master senior citizen saving scheme होती है, मैंने इनमें निवेश कर दिया ताकि मेरे नाना को रेगुलर इनकम मिल सके और वो किसी पर आश्रित ना हो सके।
हम्म। जी जी जी।
तो जब आपके पास अचानक पैसा आता है तो कई लोग आपके पर झूम सकते हैं, अचानक आपके पास आ सकते हैं कि हमारे फलाने को इतना पैसा मिला है, हमारे लिए दिला दीजिए, वो दिला दीजिए। तो आप इन चीज़ों में बिल्कुल ना आए, बल्कि आप 20% इन सब खर्चों के लिए मैनेज करें, 80% अपनी सेविंग जरूर करें, क्योंकि जब आप सीनियर सिटीजन हो जाते हैं, आपका शरीर उतना ऊर्जावान नहीं होता, तो ऐसे समय ज़रूरत होती है आपको रेगुलर रिटर्न्स की।
जी जी जी।
तो रेगुलर रिटर्न में निवेश करने के लिए आप फंड बना लें और उसमें कोशिश करें आपका छोटा सा पोर्शन एफडीआर का भी रखें।
जी, अब एक बात आती है इमरजेंसी फंड, क्योंकि देखिए रिटायरमेंट हो गए हैं लेकिन जीवन की जिम्मेदारियां हमेशा लगी रहती हैं, या कभी भी अचानक एक इंस्टेंट कोई आकस्मिक घटना हो जाती है या कभी ऐसा लगता है कि कुछ प्रॉफिटेबल ट्रांजैक्शंस किए जा सकते हैं, तो उस समय के लिए इमरजेंसी फंड का क्रिएशन कैसे किया जाए?
हाँ। हम्म। देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमेशा रिटायरमेंट होने के बाद जो आपको फंड मिलता है उसके एक प्रॉपर बजट बनाइए।
हम्म,
मैंने आपको 20% पहले ही कहा था, 20% आपका जो फंड है वो एक आकस्मिक रूप में होना चाहिए कि अचानक कभी आपकी हेल्थ बीमार हो जाए, आपके परिवार में कुछ प्रॉब्लम हो, शादी ब्याह सडनली कोई चीज़ हो सकती है।
हम्म। कोई बिल्कुल आकस्मिक हो आते हैं, बहुत सारी समस्याएं आती हैं।
उस हाँ, बहुत से आते हैं क्योंकि कहते हैं इंसान है तो समस्या रहेगी और समस्या तभी हम जीवित हैं।
जी। समस्या रहेगी। जी जी।
तो इसका मतलब ये कि हमको अपना जो फंड है उसका 20% फंड हमको इन चीज़ों में जरूर बचा कर रखना चाहिए।
बचा के रखना।
80% जो है वो केवल हमको निवेश में चलना चाहिए।
जी, और एक बात होती है कि बहुत सारे लोग चूँकि समा मतलब वो रहते हुए अपने समय पर, सही समय पर प्लानिंग नहीं कर पाए हैं, तो अब वो प्लानिंग कैसे स्टार्ट करें, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
हम्म। हम्म। देखिए सर, मैंने आपको पहले ही कहा है कि जितना भी हमारा एजुकेशन सिस्टम है, जो जिन्होंने हमको पढ़ाया है, बारह साल की हमारी स्कूली शिक्षा और तीन साल हमारा कॉलेज और फिर दो साल पोस्ट ग्रेजुएशन, हमें इन सत्रह साल की एजुकेशन में ये कहीं भी नहीं सीखने को मिलता वित्तीय साक्षरता क्या है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या है।
जी। हम्म। हम्म। क्या है? बिल्कुल सही है। हाँ।
तो अब जो नई शिक्षा नीति हमारी आ रही है उसमें इस चीज़ पर फोकस किया जा रहा है।
हाँ।
तो मेरा मानना, जब आप ऊर्जावान होते, जब आप जवान होते, वहीं से आप बचत करना शुरू करिए और अपना जब तक आप जीवित हैं तब तक आप उसमें बचत करते रहिए, उसको मल्टीपल करते रहिए और कोशिश करिए कि फंड का मैनेजमेंट ऐसा हो कि जब आपको ज़रूरत हो आपको तुरंत मिल जाए।
तब तक जो है। जी।
ऐसा ना हो कि आप ज़रूरत से ज़्यादा ओपन एंड मार्केट में लगा दें, शेयर मार्केट में लगा दें।
तुरंत
आप कभी भी डायरेक्ट शेयर मार्केट में नहीं लगाएं यदि आप सीनियर सिटीजन हैं तो।
ना लगे। जी जी।
कोशिश कीजिए आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में जाएं जहां से आपको रेगुलर रिटर्न्स मिले, और रेगुलर रिटर्न मिलने के लिए पोस्ट ऑफिस जाइए, वहां पर ढेर सारी स्कीम है जो आपको वहां से मिल जाएगी, जो बहुत सुरक्षित भी है।
जी। हम्म। जी। जी जी।
और मजे की बात है, पाँच लाख रुपए तक की बीमा गारंटी भी है उस पर।
जी।
जी।
जी मुकेश जी, चलते चलते आप हमारे दर्शकों को संक्षिप्त में क्या संदेश देना चाहेंगे, बिल्कुल शॉर्ट में?
हम्म।
जी।
संक्षिप्त हम संदेश ये देना चाहेंगे दोस्तों, जब आप ऊर्जावान होते, जब युवा होते हैं, इसी यही चरण से जरूरत है आपकी बचत करने, निवेश करने की। यदि आप यहीं से पर, अपनी प्रवृत्ति डाल लेंगे तो मेरा मानना है कि जब उम्र के किसी दराज में पहुंचेंगे तो आप किसी के सामने आपको हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। आपके पास जब आर्थिक वित्तीय व्यवस्था पूरी होगी तो आपके चेहरे पर खुशहाली होगी और परिवार खुशहाल रहेगा। यही मैं कहना चाहता हूँ। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
बहुत कीमती जानकारियां आपने दी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। तो दर्शकों।